यहां मौझूद मंच में मौझूद नगर्शिवत राहू मेराची जाहिद वार्शी सभी सनमन्ने व्यक्तिकन और पस्तित भाईव बेनों दोस्तो आप लोग जानते हैं कि आने वोले 21 तरिक को यह विदान सभा का चुना होने जा रहा है मेरा भहिंदर विदान सभा का इस मेरा भहिंदर विदान सभा में कि चुनाओ में मैं कॉंग्रेस का उम्मिद्वार करके आप लोगों के सामने हूँ यह चुनाओ हम इस शहर में पड़े विए प्रस्टचार और अन्याई के खिलाप में हम लड़ रहे हैं रजनी उपराजी प्रस्टचार और अन्याई के विरुत में हम यह चुनाओ लड़ रहे हैं और इस शहर में पिछले पांस सालों से जो काम रुके पड़े हैं उसे हमको पूरा करना है हमने इस शहर को पिछले 35 साल अपने दिये हैं और इन 35 सालों में हमने शहर में सारे काम वाटर, गटर, मीटर, रास्ताय, रेलवे, बस, समशान, कबरस्तान, बर्यल ग्राउंड, हॉस्पिटल, नर्सिंग हों, ब्लड बैंग, लाइबररी, मौर ग्रूंग जो काम वे शहर में कहेंगे, अंडरग्राउंड ड्रेने सिस्टम, बीस्टी बास, टीम्टी बास, एस्टी बास, मिंस्पाइटीगी बास, हर काम हमने पिछले 35 सालों में की है, इस शहर का एक नक्षा 25 साल पहले बना, और उसके बाद इसके अमल वजावनी इस पर हुई, अगर तब जाके शहर तयार हुआ, शहर कोई पास साल में नहीं बना है, अगर यह कोई आके कहता है, कि शहर मने पास साल में बनाया है, तो क्या आप इस बात को मारोगे कि शहर पास साल में बना है, अगर पास साल में इस शहर को लूटा ज़रू गया है, प्रष्टचार हर आदमी परिशान और दुखी है और एक आदमी से दुखी है शेहर में बड़े वह इस अन्याई के खिलाथ में हम लड़ाई लड़ रहे हैं और मैं चाहूंगा कि आप हमारा इसमें साथ दें इस भृष्टचार को खतम करना है इस अन्याई को खतम करना है आज बीजेपी का जो हमिले हैं वो चुनाव क्यों लड़ रहा है वो चुनाव लड़ रहा है अपने धन संपक्ति को बचाने के लिए अपने धन संपक्ति को बचाने के लिए बीजेपी में से इंडिपेंडेंट को चुनाओ लड़ रही है तो वो उस कैंडियोट को गिरा करके अपने इगो को सटिस्फाइ करने के लिए मैं चुनाओ लड़ रहा हूँ इस शहर के विकास के लिए और प्रश्चाचार अन्याइगों खबल करने के लिए परतीस साल के पॉलिटिकल करियर में पूरे शहर में कोई एक व्यक्ति बता दे कि मुझफर उजन साहाँ आपके नाम पे ये धबा है आपने किसी को सताया है परिशान किया है पैसा काया है जमीन हड़किया है लोगों को तकलीप पहुचा ये एक व्यक्ति बता दे कुई 35 साल के करियर में मगर पास साल के अंदर आपका लूब प्रतिनीदी उसके उपर बाविस क्रिमिनल केसस है कि तालिया वजने वाली बात निये शर्म करने वाली बात है कि लोग प्रतिनीदी को भेजा आपने चुनके इस शहर के नाम को रोशन करने के लिए मगर उसने इस नाम को कलंक लगाने का काम किया कि मैं भी नौ साल विदान समय था विदान परिश्याद में था पहले पाफ साल में राश्ट्रपती का पूरष्कार मजह बिला। कितनों लगों को पता solely मजह प्रेज़िंशर एम Het बिला। और इस विपती को पाफ साल में हाइक कुट में गाहां तो क्या आपको फ्क्रम हैसुस होगा तो आपके भी रिश्सेदार दोस्त शहर में उसरें के बाहर पूच्टेंगे कभी आपको एक प्र इतने क्रीमिनल केसे थे क्या आपके आपके इमेले के अपर मैंग्रोश नस करने का केसे करने का केस है एंटी करुप्शन का केस है मार्ट पीट का केस है गुंडागर्दी का केस है बंजबरी करने का केस है जमीन हरप करने का केस है एंवर्मेंट खराप करने का केस है तो आपको अच्छा लगता है कि बुरा लगता है या पूच रहा हूं या आप लोगों से अच्छा लगता है या बुरा लगता है इस लुख फ्रतिनी अपको इस चुनाओं में कैसे चुनना इसका फरेसला को 21 तरीकों करना है कि जिसने 30-35 साल राजमेती करी और समाज की लोगों की सेवा करी सभी धर्म के लोगों को इखटा और संगडित रखा वैसा वैक्ति आपको आपको प्रतेनी ले करके चाहिए कि आपको इसा वेक्ती चाहिए जिसने पांस साल में शहर को लूटा लूटा और सिर्फ लूटा लूटने के अलावा दुसा कोई काम नहीं किया मैंने एक तक्रीर में कहा था कि जिसने शहर को लूटा है अब उसे लूटने का वर्ट आया है आपके में इलाके में आएंगे आपकी सुसालिटी को गेट लगा देता हूँ कलर कर देता हूँ ये कर देता हूँ मंदिर को पैसा देता हूँ मस्जिद को देता हूँ गुर्दवारे को देता हूँ मदर्शे को देता हूँ तुम्हारा चप्रा बनादेता हूँ, तुम्हारा चिता निकाल तेता हूँ। अगर ऐसा कहने वाला कोई आएगा हूं, तो उस्से पिछले पाञ साल में, जब उन्होंने activates्टों बनाय तो जायर नाम बनाया था, उसके काम के बारे में पूछेगा कि देशा टोलना का क्यों नहीं निकला मुझे वो टोलना का निकलना है ये मेरा निर्धार है अगले पास साल का बीरा रोट से लोकल डोन चोड़नी ये चाहिए नहीं चाहिए बीरा रोट से लोकल शुरू करनी है आप पे गार्बिश का डबल टैक्स लगा है गप्तर सिंग टैक्स मालू है उसे हटाना है शेहर में पानी कम हो गया है वगर पानी का फिल डबल हो गया पता है आपको 25 तका कमिशन खाया जाता है मुंस्पाल्टी में मालू है आपको साढ़्स साथ सु करोर रुपे का करजा मुंसमर्टी गव्ड़िय पर हो चुका है पाथ साल में 25 साल हमने भी नगर्पालिका चलाई वगर कभी नगर्पालिका पे करजा नहीं हुआ प्स साल में सारे साथ सुकुर उर्बे का करजा महापालिका पे कहा गया पैसा कौन लेता है 25 तका जितना काम इस शहर में हुआ चाहे कॉंक्रेट का रस्ता हो कि घटार हो क्या स्टीपी का काम हो कि बस का काम हो यह सारा काम हम लोगों ने किया मुख्य मंत्री आये थे आपके बाजू में कारिग्रम हुआ था उन्होंने बोला था कि 2019 तेक मेट्रो शुरू हो जाएगी मैंने तक्रीर में कहा था उस वक्त कि 2019 में अगर मेट्रो शुरू हो गई तो मैं रात निती छोड़ दूँगा अभी क्या चालू अभी जब एलेक्षन आया तो काशिमीरा भहिंदर रुट के उपर फिर से एक बार ड्रामा चालू हो गया तमाशा मंगिया है एलेक्षन आया कि एनॉंस्मेंट चालू होड़िंग लखना चालू मंत्री आते हैं मुख्य मंत्री आते हैं पास साल में अपने में सी फंड से मनाया था इंद्रा गांधिया हॉस्पिटल साथ टाइलेसी थी कि मशीन दी साड़े दिन हजार लोग डैलेसिस करते हैं आज भी ओपीडी चालीस हजार लोग ओपीडी की दवा लेते हैं राज्यू गांधिया ब्लेडबैंक बनाया पूरे शहर में ए जिसको तालीम की किमत नहीं पता है जिसको हेल्थ केर की किमत नहीं पता वो आपका हमारा प्रतिनी दीद्रह कर रहा है और आपसे हमसे मोट मांने आ रहा है। हमने अस्पताल बनाए श्कूले बनाई हमारे श्कूल की फीजा आइध बिकली five seven're मैना है। इनकी स्कूल की फीस कितनी है लाक हो रुपे में हमारे उर्दू स्कूल आट भी 50 रुपे में चलती है हजारा बच्चों को मेरे स्कूल और संस्ता के मांतेम से मेरा भहिंदर की 75 स्कूलों के अंदर मैं फीस भरता हूं बच्चों की मगर हमने कभी इसका तमाशा नहीं किया हमने कभी प्रोट नहीं लगा कि मुझे गर्व है क्योंकि हम इसे अपनी जाती जिम्मेदारी समझते है कव्म के लिए, लोगों के लिए, उम्मत के लिए, अवाम के लिए चाहे किसी मजभ का आदमी हो चाहे किसी धर्म का होई भाइशा का होई प्रांत का हमने किया छे करोड रुपे अपने लगा करके 2000 के साल में ये समशान, कभरस्तान, प्रेल गिराउन और जौगस प्राग मैंने बनायता अपना जाती पैसा लगा के मुंस्पाल्टी और MNC का पैसा नहीं मुंस्पाल्टी और MNC का पैसा नहीं, जाती पैसा और 20 साल तक हर मैने लाखों रुप्या खर्चा करके उसको मेंटेन किया अब इन्होंने क्या किया? बहुमत के आदार पे मेंटेनेंस हमारे से ले लिया, ठीक है, कोई बात नहीं हमारे नाम के फलक लगेते हैं, बोड लगेते हैं, वो निकाल के फेक दिया मुनने का आप फेक दीजिए, जो दिलोगों के दिल में बसता है, वो बोड पे नहीं रहता है हमने कौम के लिए किया, लोगों के लिए किया, अवाम के लिए किया अपने नाम के लिए नहीं किया तो उससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता जो काम हमने किया हमने अपनी आखिरत के लिए किया उस आखिरत के अंदर हमने अपना महल बनाया हुआ है और उसकी दुनिया की कोई ताकत उसे ले नहीं से ये चुनाओ इस शेहर के अस्तित्व का करॉप्शन हटाने का और यहां पे हो रहे इंजस्ट्रीस और अग्याई के खिलाफ की लडाई का है मुझे कोई जरूरत नहीं ती है मैं चुनाओ लडू वर्किंग प्रेजडेंट हो आज कॉंग्रेस पाटी का स्टेट लेवल का जो लड़का जो इनसान इस काउं में इस शेहर में एक वाड का प्रेजडेंट था मैं 1985 में सिर्फ वाड तभी 11,000 की आबादी थी नहीं मेरा रूड की सिर्फ 11,000 वहाँ से उटकर के 25 साल में मैं अगर स्टेट का प्रेजडेंट बना दो बार MLC बना रास्टरपर्दी का पुरुसकार असिल किया डेपिटी मेयर बना नगर सुट बना तो इसके बात मुझे चुनाओ लड़ने की जुरूत नहीं थी मगर लोग मेरे पास आते थे मैं दो तीन साल काफी बिमार था लोग मेरे पास आते थे और मुझे से कहते थे कि ये मुझे ज़फर भाई आप कोई चुनाओ लड़ना पड़ेगा और ये लोगों पे अन्याई जो हो रहा है इसे आपको दूर करना पड़ेगा ये 2006 में ट्रेंगे ब्लास्ट हुए हो मगर उपर वाले का कर्म है कि लोगों ने हमारी बात को माना और इस शहर के अंदर अमन और शांती हमेशा बनी रही मगर हमने कभी बोड नहीं लगाया मुझे गर्वे हमने कभी बोड नहीं लगाया कभी पेपर में नहीं छपाया कभी हैंड विल नहीं बढ़वाया कभी होडिं नहीं लगाई क्योंकि हम इसे अपना फर्ष समझते हैं और आज भी मैं जो चुनाव लड़ रहा हूँ इस अन्या के खिलाब लड़ा ये लड़ रहा हूँ क्योंकि मैं अपना फर्ष समझता हूँ कि आप लोग मुझे अपनी इस लड़ाई में साथ दोगे आने वाले 21 तारिक को आने वाले 21 तारिक को कॉंग्रस की पंजेब पटन दबा करके आप मुझे बहुमतों से चुन करके भेजोगे धन्यवाब जैहिन जैगाराश्ट